कि आपका प्यार आपसे बिछड़ रहा है या आप किसी लड़की को पाना चाहते हैं, मनचाहे स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं, मनचाहा प्यार पाना चाहते हैं, मनचाहा स्त्री से शादी करना चाहते हैं, तो आज का वशीकरण सिर्फ आपके लिए है और बहुत ही प्रचंड है और आजमाया गया है। सिर्फ 24 घंटे के भीतर में रिजल्ट आपको मिलेगा। जिस भी स्त्री का नाम लेकर आज ये वशीकरण टोटका कर दीजिएगा, कोई भी स्त्री होगी आपसे बेपनाह मोहब्बत करने लगेगी। यह इतना आसान है कि सुबह कीजिए या दिन में कीजिए या शाम को कीजिए या रात में कीजिए, कभी भी आप कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ आप रविवार के दिन ही कीजिएगा, ठीक है ना। यह इतना जबरदस्त वशीकरण है कि हजारों साल बाद यह एक ऐसा वशीकरण है जो कि सिर्फ 24 घंटे के भीतर में तेजी में काम करता है और लाइफ टाइम के लिए काम करता है, हमेशा हमेशा के लिए काम करता है। यदि आप किसी भी स्त्री को पाना चाहते हैं, उसके दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, तो सिर्फ उस स्त्री का नाम लेकर, उस लड़की का नाम लेकर आप ये वशीकरण टोटका कर दीजिए, वो हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। सिर्फ आपको एक काली धूप जलाना है या 5 अगरबत्ती जलाना है। इसी काली धूप या 5 अगरबत्ती से आप किसी भी स्त्री के दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, आइए बतलाते हैं। देखिएगा मेरे भक्तों, जहां भी समझने में दिक्कत होगे नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, सिर्फ आपको एक काली धूप लेना है या 5 अगरबत्ती लेना है और इसी से घर बैठे आसानी से आप कर सकते हैं। किसी भी स्त्री को अपने वश में कर सकते हैं, किसी भी स्त्री के दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। कैसे करना है, कहाँ करना है, देखिएगा। अपने घर के पूजा घर में, अपने घर के पूजा घर में आप बैठ जाइए और इस टोटका को कीजिए। करना कुछ नहीं है, सिर्फ एक अगरबत्ती आप जला लीजिएगा और जो मैं मंत्र बताऊंगा यह कृष्ण भगवान का वे मोहिनी मंत्र है, कृष्ण भगवान का शक्तिशाली स्त्री वशीकरण मंत्र है, यह मोहिनी मंत्र है। इतना जबरदस्त मंत्र है कि सिर्फ 551 बार जपने की जरूरत है। जैसे उस स्त्री का नाम लेकर इस मंत्र को जप दीजिएगा, वह स्त्री जीवन भर के लिए, हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके वश में हो जाएगी। कैसे करना है आइए बतलाते हैं। मेरे भक्तों, अपने पूजा घर में बैठ जाइएगा, स्नान कर लीजिएगा, साफ कपड़े धारण कर लीजिएगा और मंत्र सुन लीजिए। मंत्र किस प्रकार से है।
ओम क्लीम कृष्णाय कृष्णाय नमः। इस मंत्र का प्रयोग करना है किस प्रकार से, ध्यान से सुनिएगा, सिर्फ पाँच सौ इक्यावन बार। इस जो अगरबत्ती जल रहा है या काली धूप जल रहा है, इसका जो धुआं निकल रहा है, इसके ऊपर से हाथ फेरना है, इस प्रकार से स्पर्श करना है और इस मंत्र का प्रयोग करते रहना है इस प्रकार से, ठीक है ना। मंत्र का प्रयोग करते रहना है और एक बार मंत्र पढ़िएगा तो उस स्त्री का नाम एक बार ले लीजिएगा और उस स्त्री का नाम और चेहरा अपने मन में एकदम बसाए रखना है और इस मंत्र का प्रयोग करते रहना है, इस टोटका को करते रहना है। जैसे ही पाँच सौ इक्यावन बार हो जाएगा, उसके बाद में इसका जो राख बनेगा यानी कि भभूत जो बनेगा, इसको उठाना है और क्या करना, थोड़ी सी मात्रा में उसी समय अपने सीने पे लगा लेना है उस स्त्री का नाम लेकर के। और बाकी का जो भभूत है, सुबह जल्दी उठिएगा, अगले दिन सुबह जल्दी उठिएगा और किसी भी बहते हुए पानी में, चाहे वो नदी का हो या तालाब का हो, उसमें क्या करना, स्त्री का नाम लेकर और अपना नाम लेकर इसको क्या करना, बहा देना है, विसर्जन कर देना है इस राख को। जैसे ही विसर्जन कर दीजिएगा, चमत्कार होगा कि अगले दिन से ही वह स्त्री आपके वश में होती आएगी, एकदम चुंबक की तरह खींचती हुई आएगी आपके पास, आपके बिना नहीं रह पाएगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। मेरे भक्तों, यदि आपको समझने में जहां भी दिक्कत हुआ है, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। और मेरे भक्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।